तो हेलो दोस्तों, राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती का आधिकारिक नोटिफिकेशन है जारी हो चुका है। अब देखो राजस्थान में जो हाई कोर्ट की भर्ती निकल के आई है, राजस्थान का जो जिला है जोधपुर, हाई कोर्ट जोधपुर जिला है, वहां पे ये भर्ती निकल के आई है और नोटिफिकेशन है जारी हो चुका है 2024 में राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती का। अब राजस्थान में जो हाई कोर्ट की जो भर्ती निकल के आई है, इसमें कितने पद निकाले गए हैं, किस कैटेगरी वाइज पद रखे गए हैं, कौन इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है, मैं आपको सारी जानकारी बताऊंगा इस भर्ती की। राजस्थान हाई कोर्ट जो सिविल भर्ती है उसका आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी हो चुका है राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा। इसमें देखो सिविल और न्यायाधीश होता है, अलग अलग मजिस्ट्रेट होता है, अलग अलग इसमें पद वो रखे गए हैं, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आपकी जो फॉर्म है वो भी शुरू हो चुके हैं, 9 अप्रैल से आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं राजस्थान हाई कोर्ट सिविल भर्ती 2024 की। अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आवेदन कर सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन वो रखे गए हैं। 222 इसमें पद वो रखे गए, 222 पदों के लिए आधिकारिक नोटिफिकेशन जारी किया गया है राजस्थान हाई कोर्ट के द्वारा। इसमें आपका Exam Date भी दे रखे हैं कि आपका एग्जाम कब लगेगा, आपकी एप्लीकेशन फीस है वो कितनी रखी गई है फॉर्म अप्लाई करने के लिए, एज लिमिट है वो क्या रखी गई है, क्वालिफिकेशन यानी शैक्षणिक योग्यता क्या मांगी गई है फॉर्म भरने के लिए। तो आपको सारी जानकारी मिलेगी जो भी स्टूडेंट अप्लाई करना चाहता है राजस्थान हाई कोर्ट सिविल भर्ती 2024 के लिए। तो वीडियो को अंत तक देखना, तभी आपको इसमें जो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको पता चलेगी कि इसमें शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है, कौन इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है। अब Selection Process, एग्जाम पैटर्न में आपको सारी जानकारी बताऊंगा। अब स्क्रीन के ऊपर चलते हैं, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया, क्योंकि जो भी नई नई भर्तियां, जो भी नई नई योजना आएगी आपको हमारे 5G Duniya study news channel पर आपको मिलती रहेगी। अब चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो आ चुके हैं बोर्ड की स्क्रीन के ऊपर। देखो Rajasthan high court civil recruitment 2024 का आधिकारिक नोटिफिकेशन है जारी कर दिया गया है। अब जो स्टूडेंट राजस्थान हाई कोर्ट सिविल भर्ती के लिए फॉर्म अप्लाई करना चाहता है तो आपको मैं सारी जानकारी बताऊंगा। जो भी स्टूडेंट अप्लाई करना चाहता है इस भर्ती में अप्लाई करने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है, एज लिमिट, आयु सीमा, सब कुछ आपको मिलेगी। वीडियो को आप आखिर तक देखना। Rajasthan high court civil civil recruitment 2024। देखो हम बात करते हैं जो बोर्ड है राजस्थान हाई कोर्ट ऑफ राजस्थान जोधपुर है, राजस्थान का जो जोधपुर जिला है हाई कोर्ट, उनके द्वारा इसका आधिकारिक जो नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया। और इसमें जो पोस्ट रखी गई है इसमें अलग अलग पद रखे गए हैं, विभिन्न पद रखे गए हैं, दो तीन इसमें अलग अलग पद रखे गए हैं, जैसे न्यायाधीश हो गया, वकील हो गया, अलग अलग आपके इसमें पद वो रखे गए हैं। तो वीडियो को पूरा देखना अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। देखो इसमें आगे बात करते हैं टोटल कितने पद रखे गए हैं राजस्थान हाईकोर्ट सिविल के लिए। देखो पोस्ट रखी गई है 222 पद वो रखी गई, 222 पदों के लिए आधिकारिक नोटिफिकेशन है वो जारी कर दिया गया। इसमें जॉब लोकेशन रखी गई राजस्थान, राजस्थान के अंदर जो जोधपुर जिला है वहाँ पे ये भर्ती निकल के आई है Rajasthan high court civil recruitment 2024 की। इसमें आपका देखो एग्जाम कब लगेगा, 16 जून 2024 का आपका एग्जाम लगेगा। Exam Date की इन्फॉर्मेशन दे रखी है नोटिफिकेशन में कि आपका एग्जाम कब लगेगा राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती का, 16 जून 2024 का आपका एग्जाम लगेगा। आगे देखो बात करते हैं आपके फॉर्म कब से स्टार्ट है, फॉर्म आपके कब तक भरे जाएंगे। देखो आपकी स्टार्टिंग जो फॉर्म है, फॉर्म डेट है वो 9 अप्रैल 2024 से शुरू हो चुकी है। 9 अप्रैल 2024 से आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं और आपके फॉर्म भरने की जो लास्ट डेट रखी गई है वो रखी गई है 8 मई 2024 तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 9 अप्रैल से आपके आवेदन शुरू हो चुके हैं और 8 मई 2024 तक आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। फॉर्म अप्लाई करने के लिए क्या फीस रखी गई है? देखो एप्लीकेशन जिसमें general category, OBC category, EWS category के लिए साढ़े बारह सौ रुपये और हज़ार रुपये। वैसे देखो जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट है उनके लिए साढ़े बारह सौ रुपये रखी गई है, ओनली जनरल कैटेगरी का स्टूडेंट है। बाकी जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी है, इन दोनों कैटेगरी के लिए एप्लीकेशन फ़ीस आपके आवेदन शुल्क है वो एक हज़ार रुपये रखा गया है। और S S T P W D जो कैटेगरी है उनके लिए साढ़े सात सौ रुपये लगेंगे फॉर्म अप्लाई करने के लिए। और आपका जो पेमेंट होगा, जो आपके फॉर्म ऑनलाइन भरे जाएंगे और आपको पेमेंट है ये भी ऑनलाइन पे करना है। इस प्रकार से आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है वो रखी गई है। आगे देखो बात करते हैं एज लिमिट की। अब एज लिमिट की बात करते हैं, आपकी मिनिमम जो एज लिमिट है वो इक्कीस वर्ष रखी गई है। ट्वेंटी वन ईयर से लेके आपकी जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो फोर्टीन ईयर रखी गई है। ट्वेंटी वन से लेके फोर्टीन ईयर का जो भी स्टूडेंट है वो फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और आपकी एज कैलकुलेशन है वो एक जनवरी दो हज़ार चौबीस रखी गई है। इक्कीस से लेके चालीस वर्ष का जो भी स्टूडेंट है, विद्यार्थी आवेदन कर सकता है। जी आप क्वालिफिकेशन क्या रखी गई आपको आगे मैं बताऊंगा अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं। और देखो इसमें एज आपकी जो एज कैलकुलेशन है वो एक जनवरी दो हज़ार चौबीस का आधार मानकर की जाएगी। आगे बात करते हैं देखो क्वालिफिकेशन की। अब क्वालिफिकेशन क्या रखी गई है आपकी शैक्षणिक योग्यता राजस्थान हाईकोर्ट सिविल भर्ती 2024 के लिए। देखो राजस्थान हाईकोर्ट के लिए आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं जो क्लर्क भर्ती है, शैक्षणिक योग्यता है किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपने एलएलबी किया, एलएलबी की आपके पास डिग्री है, वही स्टूडेंट अप्लाई कर सकता है, वही विद्यार्थी आवेदन कर सकता है। जिसने हाई कोर्ट क्लर्क भर्ती के लिए जो आवेदन करेगा, मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से एलएलबी कर रखी है, वही आवेदन करेगा। आपने कोई ग्रेजुएशन किया है, बीए की है, बीएड किया है, बीकॉम किया है, वो स्टूडेंट आवेदन नहीं कर सकता, क्योंकि आपने अगर एलएलबी की आपके पास डिग्री नहीं है तो आप राजस्थान हाई कोर्ट क्लर्क भर्ती के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। अगर आपके पास ये डिग्री है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। आगे देखो बात करते हैं आपका सिलेक्शन है वो कैसे होगा, सिलेक्शन कैसे होगा। देखो इसमें चयन प्रक्रिया में सबसे पहले तो आपका दो एग्जाम लगेंगे। इसमें पहले आपका प्रीलिम्स एग्जाम लगेगा जो ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, फिर आपका सेकंड एग्जाम लगेगा सब्जेक्टिव टाइप का होगा। मेन एग्जाम और प्रीलिम्स एग्जाम दो एग्जाम लगेंगे, फिर आपका इंटरव्यू होगा। दोनों एग्जाम आप पास होने के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन ये रखा गया। तो चयन प्रक्रिया रखी गई राजस्थान हाई कोर्ट भर्ती 2024 के लिए। अप्लाई करने की लिंक आपको व्हाट्सएप ग्रुप पे और Telegram Channel पे मैंने वहाँ पे अवेलेबल करवा दी है, तो वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन भी आपको अवेलेबल करवा दिया, वहाँ मिल जाएगा। तो जरूर ज्वाइन कर लेना व्हाट्सएप ग्रुप और Telegram Channel, नीचे आपको लिंक मिल जाएगी। वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आपने अभी तक नहीं किया है।